दोस्तों, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने अनुवादक की परीक्षा अर्थात jht sht की जो परीक्षा 2019 की थी उसके पदों का विवरण अपने वेबसाइट पर डाल दिया है। और जैसा मेरा अनुमान था, मैंने जो विवरण दिया था उससे ठीक एक दो पद आगे पीछे हुआ है। मैंने 328 का अनुमान बताया था और उन्होंने 325 पद बताया है, जो कि इस बार 2019 के अभ्यर्थियों के लिए उन्होंने रखा है और विभिन्न विभागों का विवरण दिया हुआ है। साथ में उन्होंने अपने वेबसाइट पर एक option form डाला है। इस विकल्प में उन्होंने इस बार वरिष्ठ हिंदी अनुवादक अर्थात सीनियर हिंदी translator के पद को निकाल दिया है। अर्थात हो सकता है उनको वरिष्ठ हिंदी अनुवादक के पदों की किसी के पास से मांग ना आई हो, इसलिए निकाल दिया गया है। अब बच गए जितने 325 पद हैं कैटेगरी वाइज, वो सारे पद अब कनिष्ठ अनुवादक के पदों के लिए रहेंगे। और जहाँ तक मेरा अनुमान है कि मैंने जो कट ऑफ बताया है, भगवान करे कि आप सभी लोग जो लोग उसके पात्र हैं उनका चयन हो जाए। चलिए, आज के इस चर्चा में मैं आपसे साझा करने आया हूं कि यह जो option form दिया गया है उस फॉर्म को कैसे भरें। कई ऐसे मित्र हैं जो यह जानना चाहते हैं कि हम क्या ऐसा भरें कि हमें अपने घर के पास नियुक्ति मिले, और कई ऐसे मित्र हैं जो यह पूछ रहे हैं कि उन्हें क्या ऐसा करना पड़े जिसके कारण ऐसा विभाग मिले जिसे पदोन्नति के अवसर अधिक हों। तो अब अगले कुछ स्लाइडों में मैं आपको इन समस्त विवरण की जानकारी दे रहा हूं। जुड़े रहिए, अंत तक इस वीडियो को देखिए। यदि आप अभ्यर्थी हैं और आप उस कैटेगरी में आते हैं, अर्थात आप QUALIFIERS की कैटेगरी में आते हैं, तो इसको अंत तक देखें, उसके बाद आप अपना विकल्प भरें। option form भरने से पहले सब हम जान लें कि किस विभाग में कितनी रिक्तियां हैं और विभाग कौन है, कहाँ है। देखिए, सबसे पहले इसमें पहला है ए वन राजभाषा विभाग, उसके बाद डी वन आता है C B D T, central board of direct tax अर्थात प्रत्यक्ष कर विभाग, उसके बाद आता है कैट है, चौथा है I H Q अर्थात इंटीग्रेटेड हेडक्वार्टर, ये आर्मी के अंडर आता है और इसमें ऑर्डिनेंस सर्विस में आपको नियुक्ति मिलेगी। अब जो राजभाषा विभाग है ministry of home affairs, उसमें टोटल 169, एक सौ उनहत्तर पद हैं। Central board of direct tax में कुल चौवन पद हैं। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल अर्थात कैट में सिर्फ एक पद है और इंटीग्रेटेड हेडक्वार्टर में कुल चौदह पद हैं कनिष्ठ अनुवादक के।
इसी क्रम में पांचवा है D four D G H S, director general of health services, अर्थात यह ministry of health and family welfare के अंतर्गत आता है। उसके बाद है डी फाइव, डी फाइव है आपका ministry of housing and urban, urban affairs, ये इसमें मकान वगैरह जो अलॉटमेंट होता है ज़्यादा इसमें आता है। फिर डी सिक्स में आपका आता है विदेश मंत्रालय अर्थात मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, और इसका जो विभाग आपको मिलेगा वह है सेंट्रल पासपोर्ट ऑफिस। पासपोर्ट कार्यालय में आपका चयन होगा और इसमें आपके कुल पद हैं इकतीस, हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स में है आपके नौ, डी जी एच एस में director general of health scheme में दो हैं। इसके बाद आठवां है डी सेवन, डी सेवन है सी एंड ए जी अर्थात सी ए जी कहा जाता है इनको, उसमें कुल पैंतालीस पद हैं। अब देखिए यह ऑप्शन भरने का अपना अपना विचार होता है, अपनी अपनी पसंद होती है। इसमें दो चीज़ें हैं जिस पर लोग विशेष ध्यान देते हैं। कुछ लोग पदोन्नति की बात सोचते हैं और कुछ लोग अपने पसंद का स्थान देखते हैं। तो सबसे पहले मैं पसंद के स्थान के बारे में बात करूंगा, अर्थात जो लोग अपने क्षेत्र में ही रहना चाहते हैं या नए क्षेत्र में जाना चाहते हैं, मैं उनको विवरण पहले बता दूं। अब देखिए इसमें अब तक ज़्यादातर मुझे लोगों ने फ़ोन किया, उसमें कई लोग दिल्ली क्षेत्र में रहना चाहते हैं और कई लोग ऐसे हैं जो कलकत्ता में रहना चाहते हैं। ज़्यादातर यही इसी दो क्षेत्र के लोग चयनित भी होते हैं। बाकी जगहों के इक्का दुक्का लोगों ने अब जानकारी मांगी है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो राजभाषा विभाग है इसमें रिक्तियां भी बहुत है, एक सौ उनहत्तर है। राजभाषा विभाग के अधिकांश कार्यालय या फिर यह कह लीजिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स आपके दिल्ली में ही हैं। और यदि आप लोग दिल्ली रहना चाहते हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को आप पहला प्रेफरेंस मांग सकते हैं। इसके बाद I H Q है, इंटीग्रेटेड हेडक्वार्टर। इंटीग्रेटेड हेडक्वार्टर की भी शाखाएं दिल्ली में ही हैं। तो ये जो चौदह पद हैं दिल्ली में रहने के जो लोग इच्छुक हैं वो चाहें तो I H Q को भी अपना पहला ऑप्शन ले सकते हैं, I H Q या फिर एम एच ए। उसके बाद ministry of health and family welfares का जो director general of health services है उसमें दो ही पद हैं, तो यह भी कार्यालय दिल्ली में ही है, तो जो लोग दिल्ली रहना चाहते हैं वो इसका चयन कर सकते हैं। इसके बाद हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स, इसके भी कार्यालय दिल्ली में है, इसमें नौ पद हैं, तो आप इसका भी चयन कर सकते हैं। अर्थात जो लोग दिल्ली रहना चाहते हैं उनके लिए विकल्प मिला। अच्छा, एक बात और मैं यहाँ स्पष्ट कर दूँ, आवश्यक नहीं कि ये सारे विभाग दिल्ली में ही हैं तो आपको दिल्ली में ही स्थानांतरण मिले, पर निन्यानवे प्रतिशत आपको दिल्ली की नियुक्ति मिल सकती है, बाहर भी मिल सकती है, इसके लिए भी तैयार रहें। चलिए अब हम अगले सत्र की ओर बढ़ते हैं।
कई ऐसे लोग हैं जिन्हें पदोन्नति पसंद है और वैसे होना भी चाहिए कि जीवन में तरक्की सबको करनी चाहिए, इस अवसर का लाभ सबको उठाना चाहिए। तो जो लोग पदोन्नति की चाह रखते हैं उनके लिए सबसे बेहतर तीन विकल्प हैं। सीबीडीटी में भी मैंने देखा है पदोन्नति बहुत शीघ्र हो जाती है, छः से सात साल में आप वरिष्ठ अनुवादक बन जाते हैं। इसके अलावा सीएजी में भी यह विकल्प है कि सात, साढ़े सात साल आते आते आप वरिष्ठ अनुवादक या सीनियर translator बन जाते हैं। तो जो लोग पदोन्नति के इच्छुक हैं वे इन दोनों विभागों का चयन कर सकते हैं। इसके बाद तीसरे नंबर पर आप पासपोर्ट कार्यालय रख सकते हैं, क्योंकि पासपोर्ट कार्यालय की संख्या बहुत कम है पूरे भारत में, तो यह कार्यालय की संख्या के ऊपर भी निर्भर करता है कि आपको वहाँ पदोन्नति के अवसर कितने मिलेंगे। जो लोग दिल्ली से बाहर जाने की इच्छा रखते हैं वे भी इन विभागों में भर सकते हैं और पदोन्नति के अवसर की इसमें तलाश कर सकते हैं। एक बात और जान लें कि कोई भी विभाग आपको मिले, वेतन और सुविधाएं सबको एक ही रहेगी। आप मन में यह भ्रम ना पालिएगा कि मेरे अंक बहुत अच्छे आए थे तो मुझे ये विभाग नहीं मिला, वो मिला, कुछ इस तरह की भावना मत रखिएगा। हर विभाग में आपको एक ही प्रकार का काम करना पड़ेगा, एक ही प्रकार की सुविधा होगी। इसलिए जो विभाग मिल जाए आप उसको स्वीकार करिए और उसमें आप जुड़ने का प्रयास करिए। अब ये जो option form एसएससी ने अपने वेबसाइट पर अपलोड किया है, उस फॉर्म को आप लोग डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करके विवेचना कर लें अपने घर वालों से, परिवार वालों से, और आत्ममंथन कर लें कि आपको किस शहर में रहना है, किस विभाग में जाना है। उसके अनुसार आप विकल्प पृष्ठ संख्या दो में, पेज नंबर टू में one two three four five six है, उसके अनुसार A one, D one, D two, D three, D four, D five, D six क्रमवार अपना विकल्प उसमें टिक कर दें या फिर लिख दें। लिखने के बाद वह कागज़ अपने पास रखें। जिस समय कागजात सत्यापन अर्थात डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया होगी, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, उस समय आपको इसकी आवश्यकता पड़ेगी। अभी इसकी आवश्यकता नहीं है, आप इसको अपने पास रखिए और फिर उस तारीख की प्रतीक्षा में रहें जब आपको बुलावा आएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, और उसके बाद फिर फाइनल मेरिट बनेगी। मित्रों, मेरे तरफ से ढेरों शुभकामना। अगर यह सत्र अच्छा लगा हो तो मैं निवेदन करूंगा कि सब्सक्राइब जिन्होंने नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें।